और बच्चा लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने। तो प्रकृति के नियमों को तो कोई बदल नहीं सका। मैं ये नहीं कहूंगी कि आप 60 साल के हो और आप 16 साल के लगने लगोगे, बिल्कुल नहीं। लेकिन ये तो हो सकता है ना, आप 60 साल के हो लेकिन कोई आप पर विश्वास न करे आप इतने बड़े हो, ये तो हो ही सकता है ना। तो हम अपने लिए कुछ तो कर ही सकते हैं। पूरे दिन में 24 घंटे होते हैं, एक घंटा तो आप अपने लिए निकाल ही सकते हो। हमारे स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए, हमारे लिए, हमारे स्वास्थ्य के लिए, हमारी हेल्थ के लिए, सभी के लिए ज़रूरी है। तो चलिए आज कुछ ट्रिक्स बताती हूँ जिससे आप तरोताज़ा लगेंगे, चेहरा जो है, स्किन जो है खिलेगी इस छोटी सी डीआईवाई से। इस क्रीम को आप बार-बार बनाना पसंद करेंगे और सबको शेयर करना पसंद करेंगे। तो ऐसी क्रीम को बनाने के लिए हमें चाहिए क्या, उन चीज़ों को देख लेते हैं। ये इंग्रेडिएंट्स बहुत ही सिंपल हैं जो हमारे घर में मिलते हैं और नेचुरल हैं। तो सबसे पहला वो है सर्वगुण संपन्न, वो है केसर। केसर बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट देगी आपकी स्किन को। केसर सुन के ये मत सोचना इतनी महंगी केसर Face के लिए, आपका Face भी तो बहुत कीमती है और कुछ पत्तियां ही चाहिए केसर की। आपकी बहुत सारी जो महंगी क्रीमें होती है ना, उससे आप निश्चिंत हो जाओगे। इसी केसर के दो चार धागे कमाल दिखा देगी आप। तो केसर सभी टाइप की स्किन के लिए बहुत ही अच्छी होती है। केसर को हमें कैसे यूज करना है ये बात है। मैंने एक छोटे से पेपर के अंदर थोड़ी सी केसर की पत्तियों को लिया है, जिसे मैंने तवे पर इस पेपर को बांध के रख दिया है। थोड़ी सी गर्माई होगी ना तो केसर अपना कलर बहुत जल्दी देगी, क्विक देगी। ये आजमा के देखिए, बहुत बढ़िया ट्रिक है। तो आप केसर के धागों को इस पेपर में लपेट कर थोड़ी देर क्रश जरूर कीजिए। बस अब क्या करेंगे, एक साफ सा बोल लीजिए, उसमें दो चम्मच डाल दीजिए गुलाब जल। गुलाब जल जो होता है हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि ये स्टीम के साथ बनता है। गुलाब जल कैसे बनता है ये मैंने आपको वीडियो पहले दे रखा है। चेहरे पर अगर ग्लो रहता है, एक कॉन्फिडेंस आता है, तो वही तो हमें चाहिए। छोटी सी रेमेडी है, घर के इंग्रेडिएंट्स हैं, डीआईवाई बनाइए, गर्मियों में तरोताजा बने रहिए। तो बस उस गुलाब जल में केसर को आप डाल दीजिए। अब क्योंकि ये केसर गर्म की हुई है ना, ये देखिए कितना बढ़िया फटाफट से इसका कलर आ गया। आप चाहें तो रात को भिगा के रखें या इस तरीके से आप भिगा दें। अब इन जो केसर की पत्तियों ने अपना कलर, पूरा अपना फायदा इसके अंदर डाल दिया ना, लेकिन इन पत्तियों को आप निकालिए मत, इसे इसी में ही रहने दीजिए। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच भर के, दो से तीन चम्मच aloe vera gel. Aloe vera gel तो आप सभी जानते हो कि हमारी स्किन के लिए क्या काम करती है। बार-बार मैं हमेशा आपको बताती हूँ, एलोवेरा जेल को हमें हमेशा यूज़ करना चाहिए। मॉइस्चराइजर नहीं है तब भी आप सिर्फ एलोवेरा जेल लगा के यूज़ करें ना, तभी भी आपको बहुत ही ताजगी महसूस होगी। तो इसको आप अच्छे से मिक्स कीजिए।
अच्छे से मिक्स करने के बाद हम डालेंगे इसमें बादाम का तेल। आलमंड ऑयल जो होता है बहुत ही बढ़िया होता है। अगर हमारी स्किन ड्राई है तब भी आलमंड ऑयल बहुत अच्छा है, अगर हमारी स्किन ऑयली है तभी भी ये आलमंड ऑयल बहुत अच्छा है, क्योंकि आलमंड जो है ना बहुत ज़्यादा चिपचिपा नहीं होता। आप चाहें तो इसमें आलमंड ऑयल डाल सकते हैं या बादाम रोगन जो उससे भी बहुत बेटर होता है वो डाल सकते हैं। दोनों में से आपके पास जो हो आप डेढ़ चम्मच के आसपास डाल दीजिए। हाँ, अगर बहुत ज़्यादा ऑयली है स्किन तो आप इसकी क्वांटिटी थोड़ी कम कर सकते हैं, आप आधा चम्मच भी डालकर काम चला सकते हैं। लास्ट में अब इसमें एक इंग्रेडिएंट और यूज़ कीजिए जो हमारी स्किन के लिए बेहद ज़रूरी है। स्किन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है विटामिन ई। विटामिन ई के आप दो कैप्सूल तोड़ के इसमें डाल दीजिए। बस कुछ नहीं करना है, इस सबको खाली मिक्स कीजिए। अपने आप बिना मशीन के ये क्रीम आपकी बनकर तैयार हो गई है। आप देखिए इसी तरीके से क्रीम मिलती है ना मार्केट से, जो हम बहुत सारे पैसे खर्च करके लाते हैं। इस क्रीम को बनाकर आप ज़्यादा मत रखिए, थोड़ा-थोड़ा बनाइए, सेवन डेज के बाद फिर से बनाइए और हमेशा फ्रिज में रखिए। तरोताज़ा लगेगा जब आप Face पर अप्लाई करेंगे। गर्मियाँ बहुत है, बाहर ख़राब हो सकती है। जब भी आप अप्लाई करेंगे सिर्फ दस सेकेंड आपको देने अपने को, उठाइए और दोनों हाथों से अपने चेहरे को मसाज कीजिए मॉइस्चराइजर की तरह। उसके बाद उन्हीं हाथों से आप अपने हाथों पर भी लगा दीजिए। थोड़े दिनों में आप देखेंगे अपने हाथों का कंडीशन, अपने चेहरे की कंडीशन बेहद अमेजिंग होगी। बहुत ही बढ़िया ये क्रीम है। चेहरे पे जो दाग हैं, जो झाइयाँ हैं, जो ब्लैक हेड्स है, चेहरे पर किसी जगह पर थोड़ी अच्छी होती है, किसी जगह पर डार्क होने लगती है, वो सारा अनइक्वल जो पार्ट रहता है वो इक्वल हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया रहेगी। इस क्रीम को आप कब बना रहे हैं मुझे कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो पसंद आए बच्चों लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बच्चों अगर इस चैनल पर आए हो तो इसे सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल ना जाएं।